सो गाइस, आपका बजट है पंद्रह हज़ार रुपये और आप उसमें बेस्ट फीचर के साथ साथ best specification plus five G allrounder phone ढूंढ रहे हो तो मैं बताऊंगा आज पंद्रह हज़ार के प्राइस में तीन ऐसे ही best smartphone जिनके features up to next level होंगे, जैसे कि 120 ट्वेंटी हर्ट्ज की high smooth refresh rate with super AMOLED display के साथ 108 मेगापिक्सल का कैमरा, साथ ही 67 वोल्ट की super fast charger and up to next level gaming performance भी मिलेगा इन फोनों के अंदर। तो आप इनमें से कोई भी स्मार्टफोन चॉइस कर सकते हो क्योंकि सारे phones up to next level पंद्रह हज़ार के प्राइस में नेक्स्ट लेवल होंगे एंड न्यू स्मार्टफोन होंगे। सो आप पहली बार चैनल पे आए हो तो एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। बाकी चलिए यहाँ से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो, सबसे पहले हमारे लिस्ट के नंबर थर्ड पे जो स्मार्टफोन आता है ये एक पंद्रह हज़ार के प्राइस में बेस्ट ऑलराउंडर फ़ोन है, जिस फ़ोन का नाम है Infinix Note 30 5G। तो ये फ़ोन ऑलराउंडर फ़ोन तो है ही स्पेक्स के आधार से, but also value for money है अंडर 15000 के प्राइस में। तो बात कर लेते हैं फ़ोन के डिज़ाइन से। तो यहाँ पर काफ़ी अच्छा डिज़ाइन देखने को मिलता है, साथ ही तीन कलर आ जाते हैं जिसमें ऑरेंज कलर काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है जो कि वेगन लेदर से बना हुआ है। वेट की बात करें तो 205 ग्राम वेट है, यानी कि थोड़ा हेवी होगा फोन। डिस्प्ले की बात करें तो यहाँ पर 6.78 इंच की F H D plus I P S L C D display देखने को मिलेगा with 120 twenty hertz rate high smooth refresh rate के साथ। 240 हर्ट्ज रेट का टच सैम्पलिंग रेट होगा एंड 580 निट्स की पीक ब्राइटनेस लेवल भी होगा। कैमरा के बारे में बात करें तो यहाँ पर मेन कैमरा 108 मेगापिक्सल का प्राइमरी होगा एंड सेल्फी यहाँ पर 16 मेगापिक्सल का भी देखने को मिलेगा। बैक से आप 2K 30 F P S पर वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाओगे। सो कैमरा अच्छा होगा प्राइस के अकॉर्डिंग। बाकी परफॉर्मेंस के बारे में बात करें तो इस फोन में हाईलाइटिंग पॉइंट मान सकते हो क्योंकि यहाँ पर जो परफॉर्मेंस मिलता है वो मीडियाटेक डायमेंसिटी 6080 का एक गेमिंग चिपसेट देखने को मिलता है जो कि 6 नैनोमीटर पे बना हुआ है एंड इस फोन का एंटुतु स्कोर 4 लाख से भी ज़्यादा आता है एंड ये फ़ोन एक गेमिंग फ़ोन भी है। सो परफॉर्मेंस वाइज बहुत ही कमाल का फ़ोन है ये। गेमिंग में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी क्योंकि यहाँ पर लिक्विड कूलिंग का भी सपोर्ट मिल जाता है। ज़्यादा हेवी गेमिंग करते वक्त फ़ोन ज़्यादा हीट और लैग नहीं होगा। बैटरी के बारे में बात करें तो यहाँ पर 5000 मिली एम्पेयर की बिग बैटरी एंड 45 वोल्ट का एक फास्ट चार्जिंग सपोर्ट भी मिल जाता है। Zero to hundred percent sixty minute में चार्ज हो जाएगा, यानी कि एक घंटे में आपका फुल चार्ज हो जाएगा फ़ोन। बाकी यहाँ पर U F S two point two storage type and L P D D R four X RAM type भी मिल जाता है। और अदर फीचर्स के बारे में बात करें तो यहाँ पर side mounted fingerprint sensor and face unlock भी मिल जाते हैं। ट्रिपल स्लॉट मिलता है, यानी कि दो फाइव जी सिम और एक एस डी कार्ड भी लगा पाओगे। ड्यूल स्टीरियो स्पीकर्स भी मिल जाता है जो कि पंद्रह हज़ार के प्राइस में एक काफ़ी अच्छी बात है।
And I P fifty three rating भी मिल जाता है, यानी कि ये फ़ोन थोड़ा water proof and dust proof भी होगा। बाकी आउट ऑफ द बॉक्स ये फ़ोन एंड्रॉइड 13 पे बेस्ड है एंड इसके अंदर आठ जी बी की वर्चुअल रैम भी मिल जाता है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं प्राइसिंग के ऊपर। तो four G B RAM one twenty eight G B के लिए पंद्रह हज़ार रुपये आपको देना होगा। प्लस एक और हायर वेरिएंट मिल जाता है जिसमें आठ जी बी दो सौ छप्पन जी बी का स्टोरेज मिलता है एंड इसकी प्राइस सिक्सटीन थाउजेंड रुपये है एंड आपको कार्ड ऑफर में एक हज़ार तक का डिस्काउंट भी मिल जाएगा, यानी कि पंद्रह हज़ार में ये फ़ोन डेफिनेटली मिल जाएगा। तो ये फ़ोन गेमिंग वाइज अच्छा तो है ही, प्लस ऑलराउंडर फ़ोन है, परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छा है। सो नो डाउट पंद्रह हज़ार के प्राइस में इस फ़ोन पर डेफिनेटली जा सकते हो। इस फ़ोन का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाओ चेकआउट कर लो, काफ़ी कमाल का फ़ोन ये रहेगा। सो गाइस चलिए अब आते हैं हमारे लिस्ट के नंबर सेकंड स्मार्टफोन के ऊपर। सो ये फ़ोन तो अच्छा है बट ये फ़ोन पोको की तरफ से आता है, POCO X five five G smartphone. लेकिन अगर आपको पोको का फ़ोन नहीं चाहिए तो आप जाओ नंबर वन पे, क्योंकि यहाँ पर जो फ़ोन मिलता है वो डेफिनेटली काफ़ी अच्छा है 15,000 के प्राइस में। बाकी इस फ़ोन के बारे में बात कर लेते हैं डिज़ाइन से। तो यहाँ पर प्रीमियम डिज़ाइन देखने को मिलता है, जैसा कि आप देख ही सकते हो फ़ोन का डिज़ाइन। एंड यहाँ पर जो बैक है वो प्लास्टिक के साथ आता है। वेट की बात करें तो 189 ग्राम फ़ोन का वेट होगा, जो कि काफ़ी हल्का फ़ोन है। बाकी डिस्प्ले के बारे में बात करें तो ये फ़ोन का हाईलाइटिंग पॉइंट होगा, जो कि यहाँ पर जो डिस्प्ले मिलता है वो 6.67 इंच का सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है with 120 twenty hertz rate high smooth refresh rate के साथ, प्लस 240 हर्ट्ज रेट की touch sampling rate and 1200 nits की पीक ब्राइटनेस लेवल भी मिल जाता है। कोरिलिंग गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन, तो भाई display no doubt next level अच्छा रहेगा, कलर्स बहुत ही ज़्यादा अच्छे आते हैं, प्राइस के हिसाब से तो काफ़ी कमाल का ये फ़ोन रहेगा। बाकी यहाँ पर जो कैमरा है वो ट्रिपल स्लॉट देखने को मिलता है, जिसमें 48 मेगापिक्सल का मेन होगा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो भी होगा। सेल्फी यहाँ पर 13 मेगापिक्सल का है और बैक से आप 1080p पे 30 एफपीएस पर वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाओगे। सो कैमरा अच्छा मिल जाता है, डे लाइट में अच्छा परफॉर्म कर जाता है, बट लो लाइट में थोड़ा एवरेज मान सकते हैं। परफॉर्मेंस के बारे में बात करें तो यहाँ पर स्नैपड्रैगन 695 का एक 5G चिपसेट देखने को मिलता है, जो कि 6 नैनोमीटर पे बेस्ड है और इसका एंटुटू स्कोर चार लाख दस हजार के करीब आता है। सो परफॉर्मेंस अच्छा मिल जाता है, डे टू डे लाइफ में gaming medium to high settings खेल पाओगे, बट हाई गेमिंग नहीं कर पाओगे। बाकी यहाँ पर सेवन फाइव जी बैंड्स का भी सपोर्ट मिल जाता है एंड I R blaster भी मिल जाता है। बैटरी के बारे में बात करें तो यहाँ पर 5000 मिली एम्पियर की बैटरी प्लस 33 वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट भी है एंड ये phone zero to hundred percent seventy five minute में चार्ज हो जाता है एंड एक से डेढ़ दिन तक का आपको बैटरी आराम से दे देगा। बाकी अदर फीचर्स के बारे में बात करें तो यहाँ पर side mounted fingerprint sensor and face unlock मिल जाता है। साथ ही ये phone out of the box Android 12 पे बेस्ड है एंड MIUI 13 पे आता है। प्लस यहाँ पर I P fifty थ्री रेटिंग भी मिल जाता है, यानी कि हल्का फुल्का वाटरप्रूफ भी रहेगा ये फोन। दो साल की मेजर एंड्रॉइड अपडेट्स एंड चार साल की सिक्योरिटी अपडेट्स भी मिल जाएंगे। बाकी यहाँ पर सिंगल स्पीकर्स है एंड हाइब्रिड सिम स्लॉट मिल जाता है, यानी कि दो फाइव जी सिम्स या फिर एक फाइव जी सिम और एक एस डी कार्ड भी लगा पाओगे। प्राइसिंग के ऊपर बात करें तो छह जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी के लिए पंद्रह हज़ार रुपये देना होगा एंड कार्ड ऑफर लगाकर आपको अच्छा खासा डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाओ चेकआउट कर लो, काफ़ी कमाल का फ़ोन रहेगा। सो गाइस चलिए अब फाइनली बात कर लेते हैं हमारे लिस्ट के नंबर वन के स्मार्टफोन के ऊपर। तो ये फ़ोन एक नॉन चाइनीज फ़ोन है और एक इंडियन ब्रांड का फ़ोन है और ये फ़ोन लावा की तरफ से आता है, Lava Blaze 5G, जो कि बारह हज़ार के अंदर up to next level performance मिलेगा, आठ जी बी की रैम होगी और फीचर्स तो कमाल के हैं ही। तो चलिए बात कर लेते हैं फ़ोन के डिज़ाइन से। सो ये फ़ोन एंड्रॉयड थर्टीन पे बेस्ड है। वेट की बात करें तो दो सौ साठ ग्राम फ़ोन का वेट है, यानी कि थोड़ा हैवी फ़ोन है, बट डिज़ाइन जो है वो बहुत ही प्रीमियम लेवल का देखने को मिलता है क्योंकि बैक में ग्लास का यूज़ किया गया है। सो अब बात कर लेते हैं फ़ोन के डिस्प्ले के ऊपर। तो यहाँ पर एक 6.5 इंच का H D plus I P S L C D display panel देखने को मिलता है with 90 hertz rate refresh rate के साथ, और डिस्प्ले में कलर्स वगैरह काफ़ी अच्छे देखने को मिलते हैं। सो गाइस बारह हज़ार के अंदर डिस्प्ले बहुत ही अच्छा रहेगा। सो गाइस अब बात कर लेते हैं फ़ोन के कैमरे के ऊपर। तो यहाँ पर ड्यूल कैमरा सेटअप मिलता है जिसमें प्राइमरी 50 मेगापिक्सल का देखने को मिलेगा और फ्रंट में 8 मेगापिक्सल का देखने को मिलेगा, और इससे आप 2K तक वीडियो रिकॉर्डिंग और फोटोज को खींच पाओगे। सो नो डाउट कैमरा अच्छा रहेगा बट एवरेज रहेगा। बाकी सबसे अच्छी बात इस फोन में ये लगा कि ये फोन क्लियर एंड्रॉइड एक्सपीरियंस के साथ देखने को मिलता है, जो कि दोस्तों बारह हज़ार के प्राइस में क्लियर एंड्रॉइड एक्सपीरियंस मिलना किसी भी फोन के अंदर काफ़ी बड़ी बात हो जाती है। बाकी फोन में आठ जी बी की रैम आती है एंड one twenty eight G B की स्टोरेज भी मिल जाता है। प्लस यहाँ पर जो आठ जी बी रैम है इसी में आपको आठ जी बी की वर्चुअल रैम भी मिल जाती है, यानी कि सोलह जी बी तक का रैम देखने को मिलता है। फोन के परफॉर्मेंस के बारे में बात करें तो यहाँ पर मीडियाटेक डायमेंसिटी 700 का एक फाइव जी गेमिंग चिपसेट देखने को मिलता है, जो कि परफॉर्मेंस वाइज काफ़ी अच्छा है, नो डाउट। बैटरी के बारे में बात करें तो यहाँ पर 5000 मिली एम्पेयर की बिग बैटरी मिलेगी एंड 10 वोट का एक फास्ट चार्जिंग भी देखने को मिलेगा। बाकी अदर फीचर्स के बारे में बात करें तो यहाँ पर face unlock, side mounted fingerprint sensor मिल जाते हैं and 3.5 point five M M audio jack भी मिल जाता है। साथ ही यहाँ पर U F S two point two का स्टोरेज टाइप भी मिल जाता है। प्राइसिंग की बात करें तो यहाँ पर आठ जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी के लिए आपको तेरह हज़ार रुपये देना होगा, बट आपको कार्ड ऑफर लगा के आपको सात सौ से हज़ार तक का डिस्काउंट भी मिल जाएगा, यानी बारह से साढ़े बारह हज़ार के अंदर ये फ़ोन मिल जाएगा। बाकी इस फ़ोन के दो और वेरिएंट्स मिल जाते हैं, सिक्स जी बी रैम और फोर जी बी रैम, और फोर जी बी रैम की प्राइस है eleven thousand, six G B RAM की प्राइस है ट्वेल्व थाउजेंड। तो आप अपने प्राइस के हिसाब से कोई भी फ़ोन ले सकते हो। सो डेफिनेटली दस से ग्यारह हज़ार के अंदर ये फ़ोन अच्छा है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाओ चेकआउट करो, काफ़ी कमाल का फ़ोन रहेगा।